इतिहास की पुस्तक अध्याय सत्रह। दाउद का मंदिर बनाने की इच्छा करना और यहोवा का दाउद के वन्ष में सनातन राज्य स्थिर करने का वचन देना। जब दाउद अपने भवन में रहने लगा, तब दाउद ने नातन नभी से कहा, देख, मैं तो देवदारु के बने हुए घर में रहता हूँ, परन्तु यहोवा की वाचा का संदुक तंबु में रहता है। नातन ने दाउद से कहा, जो कुछ तेरे मन में हो उसे कर, क्योंकि यहोवा परमिश्वर तेरे संग है। उसी दिन रात को परमिश्वर का यह वचन नातन के पास पहुँचा, जाकर मेरे दास दाउद से कहा, यहोवा यो कहता है, कि मेरे निवास के लिए तु घर बनवाने न पाएगा क्योंकि जिस दिन से मैं इसराइलियों को मिस्र से ले आया आज के दिन तक मैं कभी घर में नहीं रहा परन्तु एक तंबू से दूसरे तंबू को और एक निवास से दूसरे निवास को आया जाया करता हूं जहां जहां मैंने सब इसराइलियों के बीच आना जाना किया क्या मैंने इसराइल के नायों में से जिनको मैंने अपनी प्रजा की चरवाही करने को ठैराया था किसी से ऐसी बात कभी कही कि तुम लोगों ने मेरे लिए देवदारू का घर क्यों नहीं बनवाया So, अब तु मेरे दास दाउच से ऐसा कहा, कि सिनाओ का यहोवा यो कहता है, कि मैंने तो तुझको भेडशाला से और भेडवकरियों के पीछे-पीछे फिरने से इस मंसा से बुला लिया कि तु मेरी प्रजा इस्रायल का प्रधान हो जाए, और जहां कहीं तु आया और गया, मैं तेरे संग रहा, और तेरे सब शत्रों को तेरे सामने से नश्ट किया है, अब मैं तेरे नाम को पुछवी के बड़े-बड़े लोगों के नामों के समान बड़ा कर दूँगा, और मैं अपनी प्रजा इस्रायल के लिए एक स्थान ठहराऊंगा, और उसको स्थीर कि वहां अपने ही स्थान में बसी रहे, और कभी चलायमान न हो, और कुटी लोग उनको नाश न करने पाएंगे, जैसे कि पहले दिनों में करते थे, उस समय भी जब मैं अपनी प्रजा इस्रायल के उपर नाई ठहराता था, सो मैं तेरे सब शत्रों को दबा दूँगा, फ तुझे अपने पित्रों के संग जाना पड़ेगा, तब मैं तेरे बाद, तेरे वन्ष को जो तेरे पुत्रों में से होगा, खड़ा करके उसके राज्य को स्थीर करूँगा, मेरे लिए एक घर वही बनाएगा, और मैं उसकी राजगदी को सदैव स्थीर रखूँगा, मै उसका पिता ठहरूँगा, और वह मेरा पुत्र ठहरेगा, और जैसे मैंने अपनी करुणा उस पर से जो तुझ से पहले था हटाई, वैसे मैं उस पर से न हटाऊँगा, बरन, मैं उसको अपने घर और अपने राजज में सदैव स्थीर रखूँगा, और उसकी राजगदी सदैव अटल रहेगी, इन सब बातो और इन सब दर्शन के अनुसार नातान ने दाउद को समझा दिया, तब दाउद राजा भीतर जाकर यहवा के सन्मुख बैठा, और कहने लगा, हे यहवा परमिश्वर, मैं क्या हूँ, और मेरा घराना क्या है, कि तुने मुझे यहां तक पहुंचाया है, और हे परमिश्वर, यह तिरी दुरुष्टी में छोटी सी बात हुई, क्योंकि तुने अपने दास के घराने की विश्वर भविश्य के बहुत दिनों तक की चर्चा की है, और हे यहवा परमिश्वर, तुने मुझे उचे पत का मनुश्यसा जाना है, जो महिमा तेरे दास पर दिखाई गई है, उसके विश्वर दाऊद तुझ से और क्या कह सकता है, तू तो अपने दास को जानता है, हे यह हुआ, तूने अपने दास के निमित और अपने मन के अनुसार यहा बड़ा काम किया है, कि तेरा दास उसको जान ले, हे होआ, जो तेरे तुल्य कोई नहीं, और न तुझे छोड़ और कोई परमिश्वर है, फिर तेरी प्रजा इसराइल के भी तुल्य कौन है, वह तो पुत्वी भर में एक ही जाती है, उससे परमिश्वर ने जाकर अपनी नीज़ प्रजा करके छुड़ाया, इसलिए कि तु बड़े और आम करके अपना नाम करे, और अपनी प्रजा के सामने से जो तुने मिस्द से चुड़ा ली थी, जाती-जाती के लोगों को निकाल दे, क्योंकि तुने अपनी प्रजा इसरायल को अपनी सदा की प्रजा होने के लिए ठैराया, और हे यहोः, तु आप उसका परमिश्वर इसलिए अब हे यहोवा तुने जो वच्चन अपने दास के और उसके घराने के विशय दिया है वह सदयव अटल रहे और अपने वच्चन के अनुसार ही कर और तेरा नाम सदयव अटल रहे और यह कहकर तेरी बढ़ाई सदा की जाए कि सेनाओ का यहोवा इसरायल का परमिश् है और तेरा दास दावत का घराना तेरे सामने स्थिर रहे क्योंकि है मेरे परमिश्वर तुने यह कहकर अपने दास पर प्रगट किया है कि मैं तेरा घर बनाए रखूंगा इस कारण तेरे दास को तेरे सन्मुख प्रार्थना करने का हिया हुआ है और अब हे यहोवा तु इसी आशिश दी है कि वहा तेरे सन्मुख सवैवर बना रहे। क्योंकि है यहवा तू आशिश दे चुका है। इसलिए वहा सवैवर आशिशित बना रहे।